चोताओं नमस्कार, 90.4 MHz की फ्रिक्वेंसी प्रम्में आपका भाई मदन गोपाल वेजापुरकर आप सभी श्रोताओं का स्वागत करता हूं। आप सभी का स्वागत है हमारे नए कारक्रम, काम की बाद कहानियों के साथ में। प्री विद्यार्थी भाईयों और बेहनों, आज की कहनी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, उसका शीरशक है परमार्थ। रिशी अंगीरा की आश्रम में सुबह सुबह की बात है उनका सबसे प्रिविद्यार्थी, सबसे प्रधिभाशाली विद्यार्थी, सबसे अच्छा विद्यार्थी उधयन उनके पास आता है और उनसे अपनी बाते कहता है जब उदियन की बाते पूरी हो जाती हैं तो रिशी अंगीरा को लगता है कि उनका यह सबसे अच्छा विद्यार्थी, सबसे विद्वान विद्यार्थी, सबसे प्री विद्यार्थी एक आंगी होगी झाल झाल उसकी गर्मे का लाब हम सभी ले रहे हैं तो क्यों न ऐसा किया जाए कि अन्न कोईलों का लाब तुम सब लो उस बड़े कोईले का जो तेज है जो धधक रहा है उसका फायदा मैं उठाओं अंगेटी से निकाल कर मेरे समीपला कर रग दो गुरु की आग्या विद्यार्तियों को मान नहीं है चिम्टे से उस कोईले को जो बहुत तेज अस्वी था बहुत तेज धदक रहा था झाल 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 आज सुबह में जो आप से अपनी ही बाते कर रहा है आत्मे केंजित बात कर रहा था अपनी ही सोच में डूबा हुआ था अपने ही लाब में पागल हो गया था अब मेरा वह पागल पन मेरी वह भूल मिट चुकी है मुझे इस बात का ज्यान हो चुका है कि अगर अपने पास कुछ है तो दूसरों के साथ शेर करने से वह बढ़ता ही है घटता नहीं है प्रिविद्यार्थियों आपने यहां देखा उस अंगारे को उस बड़े से कोईले को जिसे उसके साथियों से अलग कर दिया गया तो उसका तेज समाप्त हो गया अगर वो अपने सात्यों के साथ रहðता, अपने सहीयोगियों के साथ रहता, तो क्या उसका तेज समाप्त हो सकता था? एक दम नहीं. आपने सुना भी है, अकेला चना क्या कभी भाड़ फोड़ सकता है, कभी नहीं आपने तिनका देखा होगा, जब वो अकेला रहता है, तब तक क्या कहलाता है, केवल तिनका लेकिन जब अपने साथियों के साथ संगठित हो जाता है तो वही तिनका क्या हो जाता है जाडू वह जाडू हो जाता है जाडू तो आप जानते ही है जाडू कितना बड़ा काम करता है सारी सफाई का दायत उसी के जिम्मे है लेकिन जब वो अकेला था तो वो तिन का था उसका कोई अस्तित्व नहीं था जब वो अपने सायोगे के साथ ताल में बैठा लेता है उनके साथ जुड़ जाता है उनके साथ रहने लगता है उनके साथ बन जाता है तो कितना बड़ा उद्देश पूरा होता है उसके द्वा पाएगा जल मचली को अपने से बाहर निकाल दे तो क्या उसकी शुद्धता स्थिर रह पाएगी सूर्य अंधाकार से कहे कि मैं तुम तक नहीं आऊंगा तो क्या अंधाकार मिट जाएगा और यह हवा अगर इसकी उपयोगता नहों तो क्या इसका अस्तित्व रहेगा हवा क तो क्यों है क्योंकि इसकी उपयोगता है आपके यूज में है हवा हवा से आपका प्राण है वनस्पतियों का प्राण है यहां तो जीवन है वह हवा से है यहां जो जीवन है वह हवा से है हवा कहां नहीं है तो हवा क्यों है हवा इसी लिए है यही जीवन है जहां जीवन नहीं है वहां हवा नहीं है अंत्रक्ष में देखिए 200 किलोमेटर उपर हवा का दबाव कम होते होते वहां हवा रही नहीं जाती है तो यहां हवा इसलिए है क्योंकि यहां जीवन है अगर जीवन नहों तो हवा का महत्व बिलकुल नहीं है मचली जल में न रहे तो जल प्रद पूल से तो मधु बन नहीं जाएगा, पूल के पास मकरंद रहता ही रहता है, लेकिन उससे मधु नहीं निकलता है, मधु तो तभी निकलता है जब मधमख्य उससे मकरंद चूसती है, और उसे मधु में परविर्थित करती है, सहयोग और उपयोगता दोन एक दूसरे के पू अगर उपयोगता नहीं तो कौन किसका सहयो लेने जा रहा है कोई पूश्ता भी नहीं आपका सहयोग कोई भी तभी लेगा जब आपकी उपयोगता होगी आप में प्रदिभा होगी आप में कुछ एक्स्ट्रा होगा और आप में कुछ एक्स्ट्रा हो और अगर आप एक चैनीर, परमारत के कारने, साधुन धरा, शरीर. इस शरीर की उप्युकता किस लिए है? परमारत के लिए है. आप कितने ही वड़े ग्यानी हो जाएं, कितने ही वड़े विद्वान हो जाएं, लेकिन आत्म केंद्रित हो जाएं, तो ऐसे ग्यान और विद्वता का क्या मतलब? कुछ भी नहीं, गोबर गनेश, आप तो कम सकम गोबर गनेश नहीं बनेंगे, जो भी प्रतिभा आपके अंदर है, जो भी योगिता आपके अंदर है, जितना आप जानते हैं, उसे समाज में इंपेक्ट कीजिए, समाज को उसका लाब पहुचाईए, तब ही उसका मतलब है, इसलिए वह आपको मिला है, आपने देखा उदियन को, मैं बहुत प्रतभाशाली हो गया हूँ, मैं बहुत विद्वान हो गया हूँ, अब मुझे एकांगी हो जाना चाहिए, अगर वह एकांगी हो गया होता, तो क्या कोई आज उसका नाम लेने वाला होता, क्या उसकी चर समाज के लिए कार किया, और आज समाज उसका नाम ले रहा है, फ्री विद्यालतियों, आप समाजिक प्राणी हैं, आप इसी लिए समाज में हैं, आपका प्रादरुभाव इसी लिए हुआ है, आपका उदय इसी लिए हुआ है, और आप इसी लिए विद्याले में जाते है जो भी आप में हैं, उसे समाज में इंपक्ट करें और उसका लाब समाज को दें। जिसने जितना भी समाज को लाब पहुंचाया है, वो उतना ही महतोपूरुण व्यक्ति सिद्ध हुआ है। आप अपने को सबसे महतोपूरुण व्यक्ति सिद्ध करने की कोशिश करें। नहीं है कि आपको आपका लक्ष ना मिले तो मेरे प्रिविद्यार्थी भाईयों बैनों कैसी लगिया आज आपको कहानी आपको निश्चित रूप से कुछ तीखने को मिला होगा तो अपने भाई मदन गोपाल वेजा पुरकुर का आग्या दीजे तो सुनते रहिए 90.4 आइटी कानपुर कम्यूनिटी रेडियो नमस्कार